जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने इस परिवार में। सफलता की इस कड़ी में आज मेरे साथ एक और शख्सियत आप यहां पर देख रहे हैं, विक्रम सिंह जी आज पहुंचे हैं। मैंने कहा है ना, दुनिया को कुछ दिन और बेखबर रहने दो यारो, दुनिया को कुछ दिन और बेखबर रहने दो यारो, ये वक्त बदलेगा तो कारवां भी नया होगा, कारवां भी नया होगा। तो मेरे साथ में सीआई साहब भी हैं। तो आज विक्रम जी आपका स्वागत है।
धन्यवाद सर एंड जय हिंद साथियों।
मैं साहब से कहूंगा कि आपसे कुछ सवालात करें ताकि आपको जो सफलता मिली है उसके बारे में आप युवा पीढ़ी को और संदेश दे सकें।
विक्रम जी का स्वागत है इस अपने प्लेटफॉर्म पर। विक्रम जी, आप, मैं आपसे पहले हम चर्चा करें पहले कि आप कौन से गांव के रहने वाले हैं, कहाँ पढ़ाई स्टार्ट की, क्या पढ़ाई का आप मोड रहा, कैसे कैसे आपने स्टेप बाय स्टेप किया, और जिंदगी के कुछ ऐसे छोटे जब आप बच्चे थे जब भी आपके एक घटना घटी थी क्या आप दूध गिर गया था आपके ऊपर, वो भी बताएं, क्या उसके बाद में भी कुछ आपके पढ़ाई पे कुछ फर्क पड़ा इन चीजों का, ये सब चीजें आप थोड़ा शेयर करें अपने बच्चों के साथ।
धन्यवाद सर। मैं मैं प्रॉपर नागौर शहर का निवासी हूँ। मैं जब इलेवेंथ क्लास में पढ़ता था तब मेरे पिताजी एक्स
जोर बोलो रहा पुलिस का जवान हो यार।
जब मैं इलेवेंथ क्लास में पढ़ता था तब मेरे पिताजी एक्सपायर हो गए थे, लेकिन उनका एक सपना था कि उनका वो एक मजदूरी का काम करते थे, तो उनका सपना था कि उनका बेटा एक गवर्नमेंट जॉब लगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैंने जब ट्वेल्थ की थी उसके बाद मैंने rajasthan police का पहला कंपटीशन एग्ज़ाम दिया था। उस टाइम मैंने मतलब कि ज़्यादा तैयारी नहीं की थी, बस मेरे साइंस थी और उस मेरे लक थे कि उसमें साइंस का ही बेस आ गया।
हम्म, हम्म।
तो मेरे तेरह मेरे बी पार्ट में तेरह क्वेश्चन आए थे साइंस के, वो मेरे तेरह तेरह में से तेरह सही हो गए। तो मेरे मतलब कि नौ पॉइंट पच्चीस नंबर आए थे बी पार्ट में। तब मैं उस टाइम चौपन पॉइंट तीन सौ पिचहत्तर नंबर ला लाए थे मैंने रिटर्न में। और मेरा फिजिकल मतलब बहुत ही बढ़िया था, लेकिन दो पैर में दौड़ाने के कारण मेरे बाईस मिनट आठ सेकंड लग गए थे।
हम्म, हम्म।
उस कारण से मेरे मतलब कि पाँच नंबर मिल पाए मुझे फिजिकल में, और मैं जनरल कैटेगरी से होने के कारण फाइनल मेरिट में रह गया था। लेकिन उस टाइम मेरे को इतना कॉन्फिडेंस आ गया था कि मैंने राजस्थान जीके की इतनी तैयारी नहीं की तो भी मैं इतना नज़दीक जा सकता हूँ, तो मैं एक दिन ज़रूर अपने पापा का सपना सच कर सकता हूँ। और वही इस बार मैंने फिर मैं तैयारी करता रहा और वो आज मैंने अपने पिताजी का सपना सच करके टेंथ आर एस सी बीकानेर में ज्वाइनिंग ली है।
बिल्कुल बिल्कुल। और कौन सी रैंक से लिए?
ई डब्ल्यू एस में मेरी फर्स्ट रैंक है।
ईडब्ल्यूएस में फर्स्ट रैंक से लिए। तो मैं साहब एक सवाल मेरा है विक्रम सिंह जी से। विक्रम सिंह जी, जैसे आपने बताया कि ग्यारहवीं क्लास में आपके पिताजी का देहांत हो गया, अभी आपने कौन सी पढ़ाई, कौन सी कौन सी क्लास में अभी आप?
जी सर। मैं अभी बीए फाइनल में हूँ, तो मैंने यही ठान लिया था कि मेरे को कम उम्र में ही पहले एक बार जॉब लेनी है और अभी मेरा टारगेट लाइफ में आगे भी कुछ करने का हासिल।
अच्छा, अभी आपकी उम्र क्या हुई है?
मेरी अभी बीस साल चार महीने उम्र हुई है।
अरे वाह भाई वाह, ईसाई जवान सी है। मैंने बीस साल या तो बारहवीं पास करते ही आ जाओ थे या फिर आप फाइनल हो गए। ज्यादा देखो एक ऐसा हो जाता है, हम जैसे जैसे उम्र से आगे जाएंगे तो हमारे क्या है कि जो सपने वो टूट जाएंगे।
इक्कीस का होते ही मेरे के ना जो
हाँ, <laughs> इक्कीस के होते ही साहब के पास चले जाओ।
ओके सर।
अब इनको सब इंस्पेक्टर के लिए मैं आपको इधर से ये इधर सौंप देता हूँ।
मैं ये कह रहा हूँ, आप जब छोटे थे बिल्कुल, तो आपके ऊपर दूध गिर गया, आप कह रहे हो, बता रहे हो, अपने
हाँ
आप जल गए थे पूरा का पूरा आपका हाथ, चेहरा।
बात जल गए थे चेहरा, तो क्या ये कोई अपने पढ़ाई में और चीजों में कोई बाधा आई, या घर वालों ने या साथ आस पड़ोस वालों ने कभी इस चीज को लेके भी डीमोटिवेट करने की कोशिश की?
तो
जी सर, वो बात है कि वो मोमेंट तो मेरे को याद नहीं क्योंकि मैं उस टाइम एक साल का था, लेकिन वो बाद में मैंने छोटा बहुत थोड़ा बहुत तो जलील तो होते ही रहते हैं स्कूल टाइम में, वैसे मन में फीलिंग आती रहती है कि तू जला हुआ है, ऐसे है कुछ है, लेकिन एक
हम्म, हम्म। नहीं यार मान तो इल्ला गालूं ते फूटरा लागो यार।
फूट रहे तो ऐसे खुद के मन में ऐसे आता रहता है, लेकिन कभी भी मतलब कि टैलेंट होता है वो सुंदरता से कुछ नहीं जाया होता है।
<laughs> फूट रहा तो है।
बिल्कुल।
और अब बताओ, अब उनको आप सुंदर लग रहे हो कौन लागो? अब नौकरी लगे
नहीं
मैं तो एक चीज
बाद
जी सर जी
कहता था पहले, अगर आपने पुराने अगर कोई वीडियो में देखा हो तो मैंने कहा है ये चेहरे क्रीम पाउडर से नहीं चमकने वाले साथियों, ये आपकी सफलता से चमकने वाले हैं। जितनी मेहनत करोगे ये उतना ही चमकेंगे, चाहे आपका रंग भगवान ने कैसा ही दिया है।
ये दिया
ठीक है विक्रम जी, तो इससे तो कभी मोटिव डिमोटिवेट होना ही नहीं, आपको आगे भी आगे बढ़ते जाओ।
जी सर।
आगे बढ़,
नहीं नहीं सर, मैं डिमोटिवेट मैं खुद नहीं होता था क्योंकि मुझे मालूम था कि मेरी
ठीक है, हम्म हम्म वो तो साहब ने इसीलिए पूछा है, अभी लोग
बिल्कुल
हाँ
आपको कहते थे।
यस, लोग कहते थे, और फिर भी आप ये चीजें क्या रहती है लाइफ के अंदर वास्त होती है डीमोटिवेट करने वाली।
और
लोग क्योंकि बच्चे होते हैं उनको समझ होती नहीं, वो करते हैं, फिर भी किसी को नहीं करना चाहिए डीमोटिवेट। ये चीजें क्या, जैसे आप बड़े जाओगे तो बड़े होने का अभी चले गए, अब आपको शायद कोई नहीं कहता होगा इस बारे में, कोई चर्चा ही नहीं करता होगा क्योंकि
जी सर, नहीं जी
अब तो यहाँ क्या हमारा छोरा नौकरी लाग गयो,
अब मायने रे। और अब नौकरी लागे बाद के क्या बाप भाई बताओ
अब तो कुछ नहीं कहते, लेकिन मैं उस टाइम में यही ऐसे ही उनको देख के मोटिवेट होता था जो एसिड अटैक से उनका चेहरा पूरा जल जाता था। तो वो मेरे को एक लाइन याद थी कि मेरे एसिड किसी एसिड अटैक हुए हुए ने बोला था कि मेरे उस साइड वही किस करते हैं जो मतलब मतलब मेरी माँ है। तो मैं उस उस बात को हमेशा याद रखता था और मेरे को कभी इस चीज़ का कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं।
ठीक है, बिल्कुल,
क्या सोचे।
बहुत बढ़िया,
बिल्कुल ये सही आपने कहा। और माँ ही सबसे ज्यादा स्नेह प्यार करती है, उसको चेहरे से उसे कोई मतलब नहीं है, वो अपने दिल के कलेजे को समझती है।
सही है। हमारा परिवार हमारे साथ है, दूसरे की हमें आवश्यकता ही कहाँ है,
परिवार साथ है, जरूरत भी नहीं है।
जी सर जी।
जब परिवार साथ है तो अपने कोई दिक्कत नहीं है।
सही है ना।
माँ का आशीर्वाद आपको आगे लेके जाए और बिल्कुल वो बना रहेगा, आगे भी लेके जाएंगे आपको।
तो विक्रम सिंह जी, आपने पहली बारी बात बता दी आपने 2018 वाली। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि आपकी और मेरी मुलाकात कैसे हुई, भाई आपने मुझे कहां से देखा, कैसे आपका जुड़ना हुआ मेरे साथ, वो आप मुझे बताएंगे?
जी सर, मैं जब 2018 में रहा था तो मेरे को ये बात, मेरे खुद लोग तो ऐसे सोचते थे कि ये इस बार इतना नज़दीक पहुंचा है तो ज़रूर कर लेगा, लेकिन मेरे को मन में मालूम था कि मैंने उस टाइम केवल साइंस के प्लेटफॉर्म से और राजस्थान जीके थोड़ा बेसिक ही आता है rajasthan police में, तो उसकी वजह से हुआ।
हम्म, हम्म,
तो मैंने सोचा अब तैयारी तो वापस शुरू से करनी है, और मैं ट्वेल्थ साइंस मैथ का स्टूडेंट था तो मेरे को रीजनिंग में तो किसी की ज़रूरत पड़ी नहीं ना।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
मेरे को 2018 की भर्ती में मैंने रीजनिंग का एक भी चैप्टर पढ़ा ना इस बार पढ़ा।
हम्म, हम्म,
मैं सीधे एग्जाम के देता हूँ, मुझे मालूम है तीस में से मैं सब छब्बीस सत्ताईस कर सकता हूँ।
हम्म,
फिर मैंने मतलब कि नया महिला बाल अपराध और कंप्यूटर टॉपिक जुड़ा था, तो फिर मैंने ज़्यादा इन दो पे फोकस किया और करंट पे फोकस किया।
हम्म,
तो महिला बाल अपराध के लिए मैं सर्च करता रहता था यूट्यूब पे कि महिला बाल अपराध objective question theory topic wise डालता, घरेलू हिस्सा एसिड अटैक वाले वो सारे।
हम्म, हम्म, हम्म
तो फिर मेरे को आपके वीडियो मिले तो मैंने सारे वो कंटेंट नोट्स वाइज अपनाए। वो जो पुलिस वेबसाइट पे अट्ठाईस पेज की वो पीडीएफ थी उसको मैंने एक एक लाइन रट ली। तो मेरे हर पेपर में मैंने तीन जगह से फिजिकल क्लियर किया था, दो दो जगह मेरी रनिंग हो गई, एक जगह जीआरपी अजमेर वो हाईकोर्ट में अभी मामला चल रहा है।
हम्म हम्म हम्म
चार में से मेरे तीन रिटर्न क्लियर हुए थे, तो उसमें सब में से मेरे दस में से नौ क्वेश्चन सही थे।
आ बात तो थे मैंने बताई कौन पहला है?
<laughs>
जी सर।
आ तो रोज खा गया थे।
चार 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 जगह हुआ और चारों जगह हुआ है आपका।
नहीं, एक जगह मैं भिवाड़ी में वहाँ पे जनरल से रिटर्न पास था, लेकिन ईडब्ल्यू में रह गया तो अभी मेरिट में, और यहाँ से मेरा फाइनल सिलेक्शन हो गया और जीआरपी अजमेर वो हाईकोर्ट में भी मामला चल रहा है, लेकिन वहाँ पे मेरे उनसाठ नंबर है, पक्का
अच्छा। अभी कौन सी?
यहाँ तो फ़र्स्ट रैंक से होगा।
सिलेक्शन हो जाएगा।
अच्छा, वहां भी पक्का हो जाएगा, वो तो टेंशन ना
वहाँ पर भी हो जाएगा फिर आराम से, टेंशन ना लो।
जी सर।
लो उससे।
जट्टे बढ़िया लगे बट जा रोटी खाओ थे तो ही है थारा दोनों हाथ में लाटी, अब तो ठीक खा लियो, अब सब इंस्पेक्टर
अब अठे ही खाओ, मैं तो कहो अठे ही खाओ, जो क्या है कि सब इंस्पेक्टर बनो, अठे ही खाओ और अच्छी ट्रेनिंग हो जाएगी जल्दी अपने।
सही है,
और ये आप इस बारे में अपना आगे वाला स्टेप रखो, आप दूसरी जॉब के बारे में मत सोचो।
जी सर, मेरे अभी ग्रेजुएशन हुई नहीं है, तो मेरे फाइनल ईयर से वो अपेयरिंग से ऐसे ही कहीं भर रखा है, तो अभी वही मतलब मेरे पास मौका ही वही है और मेरा टारगेट भी वही है और मेरे
बिल्कुल बिल्कुल। आप साथी, आप देखो अब आगे ना टारगेट को पूरा करना है,
टारगेट हो तो मैं रख दिया था ना,
जी सर।
साहब हाथ रखी जो मान लो थे।
टारगेट रख दिया तो बस तैयारी करो थे तो
हाँ अब थे थारा को नहीं, मैं थाने गोद ले ली, अब थाने पढ़नो है, समझ में आगी बात है ना?
जी सर। जी बिल्कुल।
और नहीं पढ़ा तो मैं पहले भी कूटता रहा, मैं भी कूटा, ठीक है।
जी जी।
हाँ तो मैं अभी युवा साथियों को ये जा, जानना चाहेंगे वो कि उनको आप क्या संदेश दोगे भी आप नागौर जिले के रहने वाले हो, प्रॉपर नागौर से आते हो आप, वहां पर बहुत सा ऐसा मतलब आज के समय एजुकेशन में बहुत ज्यादा एक भ्रांति रहती है विद्यार्थी के जीवन में कि मैं यहाँ से पढ़ूं, मैं यहाँ से पढ़ूं, मैं वहां से पढ़ूं, मैं भी घोड़ा पर चालूं, मैं
जी सर।
नहीं होना पड़ता बस
दूसरा की थाली में लाडू अच्छो लगे, उनको क्या कहना चाहोगे जो मन से भटक रहे हैं, उनको क्या कहोगे?
मैं सभी युवा साथियों को यही कहना चाहता हूँ, आप एक टारगेट फिक्स कीजिए कि मेरे को ये जॉब चाहिए, फिर उसी जॉब में जो आपको मतलब कि प्रेरित सही कर रहे हैं, जो सही गाइडेंस के साथ आपको पढ़ा रहे हैं, उसी से आप तैयारी करें और उनका सानिध्य में आप रहकर तैयारी करें, आपको सफलता एक दिन ज़रूर मिलेगी।
ठीक है, बहुत बढ़िया। ठीक है सर, आपका कोई सवाल हो इनसे?
नहीं, सवाल ये इन्होंने पूरे अपने बता ही दिया, टारगेट इनका पूरा आगे सब इंस्पेक्टर का है और निश्चित रूप से इन्होंने दूसरे कंपटीशन में ये सफलता हासिल की है, तो आप निश्चित रूप से आगे कोई भी कंपटीशन को जल्दी पार कर लोगे।
जी सर।
तो साथियों, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।